पाठ दो, वर्ण विचार, Phonology. वर्ण वह छोटी सी छोटी मूल ध्वनि है जिसके खंड या टुकड़े नहीं किए जा सकते, जैसे अ, क, ग, च, ट आदि। वर्णों को अक्षर भी कहा जाता है। वर्णमाला, अल्फाबेट। वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं। Hindi वर्णमाला में पहले स्वर वर्णों तथा बाद में व्यंजन वर्णों की व्यवस्था है। वर्णों के प्रकार, काइंड्स ऑफ लेटर्स। Hindi वर्णमाला में कुल उनचास वर्ण हैं। इनमें ग्यारह स्वर, तैंतीस व्यंजन, दो अयोगवाह और तीन संयुक्ताक्षर हैं। मुख्य रूप से वर्णों को दो भागों में बांटा गया है। एक स्वर वॉवल्स, दो व्यंजन कॉन्सोनेंट्स। एक स्वर वॉवल्स। जिन वर्णों के उच्चारण में किसी अन्य वर्णों की सहायता की आवश्यकता नहीं होती, वे स्वर कहलाते हैं। इनकी संख्या ग्यारह है। स्वर अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ऋ, इ, ऐ, उ, औ। मात्रा अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ऋ, ए, ऐ, ओ, औ। विशेष ह्रस्व अ की मात्रा अलग से दिखाई नहीं देती है, किंतु जब ये किसी व्यंजन वर्ण में लगती है तब व्यंजन वर्ण के नीचे लगा हलंत का चिन्ह हट जाता है, जैसे क शुद्ध व्यंजन है। स्वर के भेद, काइंड्स ऑफ वॉवल्स। स्वर को तीन भागों में विभक्त किया गया है। क ह्रस्व स्वर, शॉर्ट वॉवल्स। ख दीर्घ स्वर, लॉन्ग वॉवल्स। ग प्लुत स्वर, लॉन्गर वॉवल्स। क ह्रस्व स्वर शॉर्ट वॉवल्स। जिन वर्णों के उच्चारण में एक मात्रा का समय लगता है, अर्थात थोड़ा समय लगता है, उन्हें ह्रस्व स्वर कहते हैं। अ, इ, उ और री, ये चार ह्रस्व स्वर हैं। ख, दीर्घ स्वर लॉन्ग वॉवल्स। जिन वर्णों के उच्चारण में दो मात्राओं का समय लगता है, अर्थात ह्रस्व स्वर से दोगुना समय लगता है, उन्हें दीर्घ स्वर कहते हैं। आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ और औ, ये सात दीर्घ स्वर हैं। ग, प्लुत स्वर लॉन्गर वॉवल्स। जब ह्रस्व अथवा दीर्घ स्वरों का लंबा उच्चारण किया जाता है तो उसे प्लुत स्वर कहते हैं। इसके उच्चारण में तीन मात्राओं का समय लगता है। प्लुत स्वर प्रकट करने के लिए स्वर के आगे का चिन्ह लगा देते हैं, जैसे ओम। दो, व्यंजन कॉन्सोनेंट्स। ऐसे वर्ण जो स्वर वर्णों की सहायता से बोले जाते हैं, उन्हें व्यंजन कहते हैं। व्यंजन को हल भी कहते हैं। Hindi भाषा में संयुक्त व्यंजन को मिलाकर कुल तीन और तैंतीस यानी कि छत्तीस व्यंजन हैं। व्यंजन के भेद, काइंड्स ऑफ कॉन्सोनेंट्स। उच्चारण की दृष्टि से व्यंजन को चार भागों में विभक्त किया जा सकता है। क, स्पर्श व्यंजन म्यूट कॉन्सोनेंट्स। ख, अंतस्थ व्यंजन सेमी कॉन्सोनेंट्स। ग, ऊष्म व्यंजन सिबिलेंट कॉन्सोनेंट्स। घ, संयुक्त व्यंजन जॉइंट कॉन्सोनेंट्स। क, स्पर्श व्यंजन म्यूट कॉन्सोनेंट्स। जिन वर्णों के उच्चारण में जिह्वा मुख के विभिन्न भागों का स्पर्श करती है, उन्हें स्पर्श व्यंजन कहते हैं। इसके अंतर्गत क से लेकर म तक 25 वर्ण आते हैं। इन्हें पांच वर्गों में बांटा गया है। प्रत्येक वर्ग का नाम उसी वर्ग के पहले वर्ण से आरंभ होता है, जैसे क वर्ग, क, ख, ग, घ, न। च वर्ग, च, छ, ज, झ, य। ट वर्ग, ट, ठ, ड, ढ, ण।
तवर्ग त, थ, द, ध, न। पवर्ग प, फ, ब, भ, म। स्पर्श व्यंजन। हल चिन्ह। सभी व्यंजन वर्णों में अस्वर रहता है, जैसे क क, अ। जब स्वर रहित व्यंजन का प्रयोग करना हो तो उसके नीचे हल चिन्ह लगाया जाता है। ख, अंतस्थ व्यंजन सेमी कॉन्सोनेंट्स जिन वर्णों का उच्चारण स्वरों और व्यंजनों के बीच का होता है, उन्हें अंतस्थ व्यंजन कहा जाता है, जैसे य, र, ल, व, ग, ऊष्म व्यंजन सिबिलेंट कॉन्सोनेंट्स वायु की रगड़ से पैदा होकर जिन वर्णों के उच्चारण में ऊष्मा आती है, उन्हें ऊष्म व्यंजन कहते हैं, जैसे श श, स, ह, घ। संयुक्त व्यंजन जॉइंट कॉन्सोनेंट्स जो वर्ण दो व्यंजनों के मेल से बनते हैं, उन्हें संयुक्त व्यंजन कहते हैं, जैसे क्ष, क, श, त्र, त, र, ज्ञ, ज, य। इसके अतिरिक्त श्र, श, र ध्वनियों का संयुक्त रूप है, जैसे श्रमिक, श्री, श, री ध्वनियों का संयुक्त रूप है, जैसे श्रृंगार। अयोगवाह आफ्टर साउंड्स इसका अर्थ है जो मेल न होने पर भी साथ रहे, अर्थात ये ध्वनियां न तो स्वर हैं न व्यंजन, लेकिन स्वर और व्यंजन के साथ इनका प्रयोग किया जाता है। ये तीन प्रकार की होती हैं। एक अनुस्वार नेसल, दो अनुनासिक सेमीनेसल, तीन विसर्ग कोलन। एक अनुस्वार नेसल, यह स्वर के बाद आने वाला व्यंजन है। इसकी ध्वनि नाक से निकलती है, अतः इसे नासिक्य व्यंजन भी कहते हैं। प्रायः इसे स्वर या व्यंजन के ऊपर लगाया जाता है, जैसे अंक, मयंक, चंदन आदि।
विशेष। अनुस्वार जिस स्पर्श व्यंजन के पूर्व आता है, उसका उच्चारण उसी व्यंजन के वर्ग में आने वाले नासिक्य व्यंजन के रूप में होता है। उदाहरण, अलंकार शब्द में अनुस्वार क से पहले आया है, अतः इसका उच्चारण होगा अलंकार। दो, अनुनासिक सेमी नेसल। इन स्वरों के उच्चारण में ध्वनि मुख के साथ साथ नासिका से भी निकलती है, अतः अनुनासिक को प्रकट करने के लिए शिरोरेखा के ऊपर चंद्रबिंदु का प्रयोग किया जाता है, जैसे चांद, गांव, आंख आदि। परंतु जब शिरोरेखा पर मात्रा लगी होती है तो चंद्रबिंदु की जगह मात्र बिंदु लगा दिया जाता है, जैसे हैं, मैं, कहीं आदि। तीन, विसर्ग कोलन। वर्ण के आगे जो दो बिंदु लगाए जाते हैं उन्हें विसर्ग के नाम से जाना जाता है। इसका उच्चारण ह के समान होता है, जैसे प्रायः, मनः आदि। नवविकसित अतिरिक्त वर्ण। Hindi में कुछ नए व्यंजन भी विकसित हो गए हैं। इन्हें उत्क्षिप्त व्यंजन कहते हैं, जैसे ड़, ड़। उच्चारण स्थान तालिका, प्लेसेस ऑफ प्रोनाउंसिएशन। वर्णों का उच्चारण करते समय जिह्वा मुख के किसी न किसी भाग का स्पर्श करती है। इन स्थानों को उच्चारण स्थान कहते हैं। उच्चारण स्थान तालिका। वर्ण अ, आ, क, ख, ग, घ, न, ह, विसर्ग। उच्चारण स्थान कंठ। वर्ग का नाम कंठ्य। वर्ग इ, ई, च, छ, ज, छ, य, य, श। उच्चारण स्थान तालु। वर्ण का नाम तालव्य। वर्ण री, ट, ठ, ड, ढ, ण, र, श। उच्चारण स्थान मूर्धा। वर्ण का नाम मूर्धन्य। वर्ण त, थ, द, ध, न, ल, स। उच्चारण स्थान दंत।
वर्ण का नाम दंत्य। वर्ण उ, ऊ, प, फ, ब, भ, म। उच्चारण स्थान ओष्ठ। वर्ण का नाम ओष्ठ्य। वर्ण न, य, ण, न, म। उच्चारण स्थान नासिका भी। वर्ण का नाम नासिक्य। वर्ण ए, ऐ। उच्चारण स्थान कंठ तालु। वर्ण का नाम कंठ तालव्य। वर्ण ओ, औ। उच्चारण स्थान कंठ ओष्ठ। वर्ण का नाम कंठोष्ठ्य। वर्ण व। उच्चारण स्थान दंत ओष्ठ। वर्ण का नाम दंतोष्ठ्य। उच्चारण के समय स्वर तंत्रियों में कंपन के आधार पर Hindi ध्वनियों को दो वर्गों में विभाजित किया गया है। एक, अघोष ध्वनि। दो, सघोष ध्वनि। एक, अघोष ध्वनि। जिन ध्वनियों के उच्चारण में स्वर तंत्रियों में कंपन नहीं होता है, उन्हें अघोष ध्वनि कहते हैं। प्रत्येक वर्ग का पहला तथा दूसरा वर्ण और श, श, स वर्ण अघोष ध्वनियां हैं। समस्त अघोष ध्वनियां इस प्रकार हैं। क वर्ग क, ख, च वर्ग च, छ, ट वर्ग ट, ठ, त वर्ग त, थ, प वर्ग प, फ, ऊष्म श, श, स। दो, सघोष ध्वनि। जिन ध्वनियों के उच्चारण में स्वर तंत्रियों में कंपन होता है, उन्हें सघोष ध्वनि कहते हैं। सभी स्वर प्रत्येक वर्ग का तीसरा, चौथा तथा पांचवा वर्ण अंतस्थ वर्ण और ह वर्ण सघोष ध्वनियां हैं। समस्त सघोष ध्वनियां इस प्रकार हैं। कवर्ग ग, घ, न, चवर्ग ज, झ, य, टवर्ग ड, ढ, ण, तवर्ग द, ध, न, पवर्ग ब, भ, म, अंतस्थ य, र, ल, व, ऊष्म ह।